हलो दोस्तों इंडियन मोडर्न बाबी की दुनिया में आपका स्वागत है और हम आपको मिलाते हैं नेहा के पडोसी सुनील और सीमा से जो यहाँ पर अपनी प्यारी से बेटी सुजी के साथ रहते हैं और आएए आगे देखते हैं आगे की कहानी में क्या होता है अरे सुनील देखो न मुझे लगता है हमारे पडोस में कोई रहने आया है अरे हाँ हाँ सीमा तुम सही कह रही हो मैंने भी कल महाँ पर एक लड़को को घर से निकलते वे देखा था हाँ मुझे भी ऐसा ही लगता है लगता है वो अभी अभी यहां पर रहने आये हैं मुझे लगता है मुझे उनसे जाकर मिलना चाहिए अरे हाँ हाँ तुम सही कह रही हो तुम क्यों नहीं उनसे मिलकर आती उन्हें भी अच्छा लगेगा और यहां के बारे में जानने को भी मिलेगा हाँ सुनीर तुम सही कहते हो मुझे लगता है मुझे सुजाता को भी बुला लेना चाहिए और उनसे जाकर मिलना चाहिए अरे सीमा क्या हुआ तुमने मुझे यहाँ पर मिलने के लिए क्यों बुलाया है अरे सुजाता देखो हमारी पडोस में शायद कोई रहने आया है हमें लगता है हमें उनसे मिलना चाहिए हो सकता है वो हमारी पहुत अच्छी दोस्त बन जाए अले ममा मैं भी आप लोगों के शायद चलूँगी मैं को भी जाना है आपके शायद नए पडोश में यहाँ पर सीमा और सुजाता नेहा के घर जाने लगते हैं और सुजी भी उनके साथ जाने लगती है अले वा मिंकी कितना मज़ा आ रहा है ना अले हाँ हाँ बहुत मज़ा आ रहा है और तभी वाहाँ पर सीमा और सुजाता आ जाते है और यहाँ पर तभी निहा और की डोर बैल बजने लगती है अरे गर में कोई है क्या दर्वाजा खोलो अरे इस वक्त कौन आ गया लगता है कोई मिलने आया है जा कर देखना पड़ेगा हलो मेरा नाम सुजाता है और मेरा नाम सीमा है आपका नाम क्या है? मेरा नाम नेहा है और हम अभी यहाँ पर नए रहने आये हैं तब ही तो हम लोग आपसे मिलने आये हैं हाँ हाँ हम इसलिए आपसे मिलने आये हैं ताकि हम आपसे दोस्ती कर सकें और आपको नया शहर दिखा सकें अरे यह तो आपने बहुत अच्छा किया मैं तो सोच ही रही थी कि मैं तो यहाँ पर किसी को जानती भी नहीं हूँ तो बहार गूमने कैसे जाओंगी मुझे तो यहाँ की मार्केट का भी पता नहीं है अच्छा हूँ आप दोनों आ गई आपको बहुत बहुत दन्यवाद आईए ना चलिए बैट कर बाते करते हैं चिंकी मिंकी बेटा तुम रूम में जाकर खेलो यहाँ पर हम लोगों को बैटने दो कि मम्मी हम रूम में जाकर खेल लेते हैं ना और तबी यहाँ पर तीनों से लिया बैट कर बाते करने लगती है और चिंकी मिंकी अपने कमरे में जाकर खेलने लगती है और यहाँ पर नेहा देखती है कि दर्वाजे पर कोई छोटी बच्ची भी खड़ी हुई है तभी नेहा सीमा और से पूछती है कि वो कौन है अरे सीमा वो दर्वाजे पर एक छोटी बच्ची किसकी है अरे हाँ मैं तो भूली गई वो मेरी बेटी है वो हमारे साथ आई थी बता नहीं कहा रह गई थी अरे अंदर आओ सूजी अंदर आओ अले मामा मैं आती हूँ मैंना भाल देखने लग गई थी शोरी अरे सूजी तुम तो बहुत ही प्यारी हो तुम अंदर जाकर चिंकी मिंकी के साथ क्यों नहीं खेलती जाओ वो तुमसे मिलकर बहुत खुश होंगी हलो चिंकी मिंकी मैं शूजी हूँ तुम डोनों कैशे हो शूजी, शूजी कौन, अरे शूजी हम दोनों तो तुम्हें नहीं जानते अरे मैं तुम्हारे पडोस में रहती हूँ, मेरी मम्मा का नाम शीमा है और मैं उनके शाथ तुम्झे आप दोनों से मिलने आई हूँ वाह तुमने बहुत अच्छा किया तुम्झे मिलकला में बहुत अच्छा लगा ये हम तीना एक शाद खेल कर खूम मचते करेंगे यहाँ पर चिंकी मिंकी सुजी के साथ खेलने लगती है बहुत मज़े करने लगती है अरे आप दोनों का तो बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग यहां पर आए मैं तो तब से आई हूँ बिल्कुल अकेली सी पड़ गई हूँ मेरे सारे दोस्ती गाओं में रह गए है तुमसे मिलकर बहुत अच्छा लगा अरे हाँ हमने भी तुमें दूर से देखा था तब से मन किया कि तुमसे जाकर मिले हाँ अरे मैं तुम दोनों के लिए पानी लेकर आती हूँ अरे नहीं नहीं पानी की तो कोई बात नहीं आप फॉर्मैलिटी मत कीजे हम तो बस यहांपर आप लोगों से मिलने आए है अरे नहीं नहीं कुछ तो खा पी लिजे अरे नहीं नहीं तुम रहने दो परिशान मत हो हम ऐसे ही खुश है और हमें तुमसे बाते करनी है तुम यहांपर बैटकर हमसे बाते करो अच्छी बात है मुझे भी आप लोगों से बाते करना बहुत अच्छा लग रहा है और दोस्तों यहाँ पर नेहा अपने सभी नई सेलियों से मिलती है और चिंकी मिंकी भी अपनी नई सेलियों से मिलती है और यहाँ पर नेहा अपनी नई दोस्तों से मिलती है और जिंकी मिंकी भी अपनी नहीं दोस्तों से मिलती है और बहुत खुश होती है और आगे देखते हैं इस कहानी में क्या होता है तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब and शेर जरूर कीजे और प्लीज हमें सपोर्ट कीजे बाई बाई, थैंक यू दोस्तों